जी हाँ दोस्तों, रवि दहिया ने Tokyo Olympic में सिल्वर मेडल जीतकर इतिहास रच दिया, लेकिन हमने उनके क्वालिफाइंग मुकाबले में देखा था किस प्रकार से उनके विपक्षी खिलाड़ी कजाकिस्तान के नूर इस्लाम सनायेव ने उन्हें दांतों से काटते नजर आए थे। जी हाँ दोस्तों, आपने भी वो तस्वीरें देखी होंगी कि कितनी बुरी तरीके से दांतों से काटा था जब वो हारने लग गए थे, जिसके बाद इस घटना की कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रही हैं। लेकिन दोस्तों, ये पहला मौका नहीं था इन बड़े मुकाबलों में जब किसी खिलाड़ी ने दांतों से काटा हो। एक बार खुद ये हरकत सुशील कुमार भी कर चुके हैं। आप सभी को बता दें कि भारतीय पहलवान सुशील कुमार, जिन्होंने साल 2012 के लंदन ओलंपिक में पुरुषों की फ्री स्टाइल कुश्ती के 66 किलो वेट कैटेगरी के सेमीफाइनल के दौरान कजाकिस्तान के ही पहलवान अजकुरेक तनात्रेव के कान पर काटा था। जी हाँ दोस्तों, अजकुरेक के कान पर काटने पर यहाँ पर इनकी भी तस्वीरें वायरल हुई थी। हालांकि उस वक्त सुशील कुमार के इस किए हुए हरकत को ज़्यादा गंभीरता से नहीं लिया गया था, क्योंकि वो मुकाबला हार गए थे। यही से दोस्तों हारे नहीं थे बल्कि वो फाइनल पहुंच गए थे। दांतों से काटना कितना फ़ायदेमंद रहा था आप देख ही सकते हैं कि सेमीफाइनल के मुकाबले को जीतकर सीधा फाइनल में कदम रखा था, यानी कि फाइनल में कदम रखते ही खिलाड़ी का एक ना एक तो पदक पक्का रह जाता है, या तो वो सिल्वर या गोल्ड मेडल लेकर ही जाता है। अब सुशील ने इन ओलंपिक खेलों में सिल्वर मेडल भी अपने नाम किया था साल 2012 में। तो सुशील कुमार की यह हरकत भी काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में थी, लेकिन ऐसा खेल के दौरान देखने को मिलता है जब सामने वाला खिलाड़ी हारने लगता है तो अपने विपक्षी पर कानों से कान पर काटता है या जहाँ कहीं भी उसे मौका मिलता है उसका ध्यान भटकाने का, उसकी एकाग्रता भंग करने का, ताकि वो मैच में पकड़ बना सके तो उसको काट लेता है। कई बार ये तस्वीरें कैद हो पाती हैं, कई बार ये कैद भी नहीं हो पाती, तस्वीरें कुछ की नज़र भी नहीं पड़ती। लेकिन आप सभी को बता दें कि रवि दहिया वाले इस मुकाबले में रेफरी ने देख लिया था, तुरंत ही दोनों को साइड करा, फिर उसके बाद कुछ सेकंड का रेस्ट देते हुए फिर से मैच को शुरू कर दिया था। इतनी गंभीरता से इसे भी नहीं लिया गया था। Next9sports की रिपोर्ट।